Hello everyone, welcome to Medipedia. My name is Purnima Gupta, your career counselor. In today's video, we will be talking about Maharashtra State Counseling. ये एक ऐसी क्लोज स्टेट है जहाँ पर 550 प्लस पे भी आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है फॉर महाराष्ट्र डोमिसाइल स्टूडेंट्स, और अगर आपके मार्क्स 550 भी हों तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल सकता है। लेकिन ये सिनेरियो यहाँ पे प्राइवेट कॉलेजेस और बीडीएस का नहीं है। तो आगे चल के हम बात करेंगे कि प्राइवेट कॉलेजेस का कट ऑफ यहाँ पे क्या रहता है और Bds colleges का कट ऑफ यहाँ पे क्या रहता है, और अगर आपको बजटेड कॉलेजेस का ऑप्शन चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं। तो लेट्स गो अहेड एंड सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे यहाँ के स्केड्यूल के बारे में। पहली जो स्केड्यूल है, इनका जो पब्लिकेशन ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रोशर हुआ था वो सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को हुआ है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कॉमन है यहाँ पे सब कोर्सेज के लिए, MBBS, BDS, BAMS, BHMS, BUMS और भी सारे कोर्सेज के लिए जो यहाँ की रजिस्ट्रेशन है वो कॉमन है। वो सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर से लेके ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर तक चलेगी अंटिल ट्वेल्व पी एम। जो पेमेंट ऑफ रजिस्ट्रेशन फीस है that will happen from seventeenth to twenty third up to five P M. आपको अपलोड करने होंगे अपने coloured scan copy of original requisites document on a portal as per the list. वो कब तक कर सकते हैं? सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर तक। फिर यहाँ पे पब्लिकेशन ऑफ सीट मैट्रिक्स होता है, सबसे पहले ग्रुप ए का, that is MBBS और बीडीएस का, फिर ग्रुप सी का जिसमें बाकी अदर कोर्सेज, अ, मेंशन्ड होते हैं। तो वो कब होगी? ट्वेंटियथ अक्टूबर को। फिर आप ऑनलाइन फिलिंग कर सकते हैं अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। ग्रुप ए और ग्रुप सी दोनों का जो डेट है वो ट्वेंटी फर्स्ट से लेके ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अक्टूबर तक है अंटिल फाइव थर्टी पी एम। फिर यहाँ पे प्रोविजनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी for all the candidates MBBS, BDS, BAMS, जो 25 अक्टूबर के आसपास फाइव थर्टी पी एम को निकाली जाएगी। फिर कैप राउंड 1 की सिलेक्शन होगी MBBS, BDS बाकी सारे कोर्सेज की भी ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर। फिर physical joining and filing of status retention form होगा, that will be from twenty ninth to fourth of November तक। तो ये आपका पूरा स्केड्यूल है जिसको आपको फॉलो करना है अगर आप महाराष्ट्र में अपनी सीट देख रहे हैं। अब बात करेंगे कि यहाँ पर जो प्राइवेट कॉलेजेस का कट ऑफ है वो काफ़ी हाई जाता है, लेकिन अगर आपके मार्क्स आपके कम हैं, यहाँ के प्राइवेट कॉलेजेस में आपको सीट नहीं मिल सकती, तो medipedia की टीम आपको हेल्प कर सकती है एक बजटेड कॉलेजेस दिलाने में, और विद लो मार्क्स में भी आप एक बजटेड कॉलेजेस, अच्छे कॉलेजेस चूज़ कर सकते हैं। तो आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे पास 6 लाख से लेकर 12 लाख टू 13 लाख तक की ऑप्शंस हैं जहां पर ईयर जो फीस होगी वो 6 lakhs to 12 to 13 lakhs per year होगी। दूसरी चीज़ अब बात करते हैं BDS। BDS का जो कट ऑफ है वो महाराष्ट्र में समवेयर अराउंड 300 के आसपास जाता है। तो यहाँ पर अगर आपको BDS में एडमिशन नहीं मिल रहा और आप Bangalore या फिर नॉर्थ साइड की स्टेट्स में या कर्नाटका में कहीं भी अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाहते हैं तो medipedia की टीम आपको विद ह्यूज स्कॉलरशिप्स BDS में भी एडमिशन लेने में हेल्प करेगा। सिमिलरली BMS का कट ऑफ भी यहाँ पे बहुत हाई जाता है, तो आ, हम आपको नॉर्थ की साइड और अदर स्टेट्स में एक अच्छे कॉलेजेस में with a very nominal price आपको हेल्प कर सकते हैं। तो in case you are looking for any paid counselling, you are always welcome on the below given numbers और आप हमारे साथ पेड काउंसलिंग भी अवेल कर सकते हैं। Thank you so much and do not forget to subscribe our channel because इस चैनल पे हम बहुत टाइमली मैनर पे पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन नीट यूजी 2022 को लेकर लेकर आते हैं। Thank you so very much and stay tuned with us. We wish you all the best.